Bhanu Pratap ji, एक बात बताइए कि 2019 के इलेक्शन नज़दीक है और आपकी कई सारी वीडियोस मैंने देखी है, कई जगह आप जाते हैं, धरने प्रदर्शन वगैरह भी करते हैं और उसमें EVM की बात को बहुत लेके चलते हैं। अगर 2019 के इलेक्शन EVM से होते हैं तो बताएं कि क्या रिजल्ट रहेंगे।
देखिए, अब तक की जितनी भी वो चीज़ें हैं उससे साफ है कि अगर EVM से होंगे इलेक्शन तो निश्चित रूप से इस बात का खतरा है कि बेईमानी हो, जो अब तक होती रही है। लेकिन इस सब के लिए, इसका विरोध करने के लिए एक बड़ा मजबूत आंदोलन खड़ा करने की ज़रूरत है। और मैं समझता हूँ इसमें सभी पार्टियों को, सभी लोगों को, केवल पार्टियों को नहीं, जितने भी सामाजिक संगठन हैं उनको भी और जो जागरूक नागरिक हैं उनको भी साथ आना चाहिए और पुरजोर इसका विरोध करना चाहिए। हमारी पूरी कोशिश रहेगी कि 2019 का जो इलेक्शन हो वो बैलेट पेपर से हो। उसके लिए हम पूरा प्रयास कर रहे हैं। पीछे भी हमने जो है गांव-गांव जा जा के हमने ये मीटिंग करी है इस तरह की, और आगे भी हम कोशिश कर रहे हैं। और चुनाव आयोग के सामने बड़ा ज़बरदस्त एक प्रदर्शन, एक आंदोलन करने की हमारी कोशिश है, ताकि चुनाव आयोग को ये हो जाए कि भाई आप पब्लिक की भावनाओं से खिलवाड़ नहीं कर सकते। अगर पब्लिक कह रही है इस देश की कि आप EVM से नहीं, आप बैलेट पेपर से कराए, तो उसको क्या दिक्कत है? सारा का सारा सामान तो उतना ही लगना है, कहाँ दिक्कत है? सारे आदमी आपके पास में दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा, और अगर उसके बाद भी कुछ हो जाए तो देखी जाएगी। लेकिन जनता की भावनाओं का आदर करते हुए चुनाव आयोग को 2019 का इलेक्शन EVM से नहीं बैलेट पेपर से कराना चाहिए। और मैं सभी साथियों से, सभी पार्टियों से निवेदन करता हूं, इस एक मुद्दे पर इन 5 राज्यों के चुनाव के बाद सब लोग इकट्ठे होकर एक ज़बरदस्त आंदोलन खड़ा करें।
भानु प्रताप जी, EVM के अंदर एक बटन होता है नोटा का। नोटा का बटन दबाते हैं तो पता चलता है कि आप किसी को भी इस श्रेणी में से पसंद नहीं करते हैं और उसकी जो वोटिंग है वो बढ़ती जा रही है। उसका क्या विशेष कारण है कि नोटा को लोग ज़्यादा पसंद कर रहे हैं अकॉर्डिंग टू कि जो आपके नेता हैं उनको नहीं पसंद कर रहे हैं, उसका क्या विशेष कारण है? और क्या अगर नोटा का बटन ज़्यादा दबने से ये आने वाले जो EVM के जो अधिकारी हैं इसको परिवर्तन लाएंगे नहीं लाएंगे, क्या कराएगा उसका?
देखिए, मैं ये मानता हूँ कि नोटा का जो एक बटन आदरणीय सुप्रीम कोर्ट के आदेश के बाद ये सब कुछ इसमें शामिल हुआ है, ये एक बहुत अच्छी बात है। और जिस तरह से नोटा पे ज़्यादा वोटें पड़ती जा रही हैं तो ये साफ दिखाता है कि जो लोग बोल सकते हैं, कह सकते हैं, वो कम से कम अपनी बात ये तो कह ही रहे हैं कि भाई मैं इनमें से जितने भी खड़े हैं मेरी नज़र में कोई काबिल नहीं है, मैं इनमें से किसी को नहीं देता, मैं तो नोटा पे दूंगा। लेकिन यहाँ दिक्कत ये है कि नोटा पे जितने भी आप वोट दें वो एक विरोध तो समझ में आ रहा है, लोगों को ये तो समझ में आ रहा है कि बाकी ये जितने भी नेता हैं इनका विरोध हो रहा है, इनमें से किसी को पसंद नहीं किया जा रहा है, ये कोई काबिल नहीं है। लेकिन उससे अंतिम परिणाम जो है उस पर असर नहीं पड़ रहा।
अंतिम परिणाम में तो असर जब ही पड़ेगा कि जो गलत व्यक्ति है वो चुन के ही ना आए। तो ऐसी कोई व्यवस्था हो, चुनाव आयोग, आदरणीय सुप्रीम कोर्ट, बाकी जो और सारे काम कर रहे हैं, इस तरह पे भी इस बात पर सोचा जाए। सभी पार्टियों को भी इस बात पर सोचना चाहिए कि भाई इस तरह की कोई व्यवस्था हो। लेकिन पार्टियां क्यों सोचेंगी? जो सत्ता का सुख भोग चुकी हैं, जो सत्ता का सुख भोग रही हैं, वो क्यों चाहेंगी कि इस तरह की कोई व्यवस्था हो? क्योंकि अगर माना अभी आपने एक जम्मू कश्मीर का उदाहरण देखा कि वहाँ पे निकाय के चुनाव हुए और कई जगह मात्र 25% लोगों ने वोट डाले, तो मतलब जो बड़ी आबादी है 75% लोगों ने वोट ही नहीं डाले, तो जो उस 25% में जिसको ज़्यादा मिल गए वो जीत गया। मतलब ये है कि 100 लोग हैं एक देश में, 25 तो कह रहे हैं, एक जगह पर 100 लोग हैं, 25 तो कह रहे हैं 75 हम नहीं किसी को पसंद करते, हम डालेंगे नहीं, वोट ही नहीं डालेंगे। लेकिन जो 25 हैं उनमें से किसी को जिसको 15 वाला है, अगर 15 वोट मिल गई उसको तो वो जीत गया, या 13 वोट मिल गए वो जीत गया। तो 100 पर राज कौन कर रहा? वो 13 वाला, जो 13, मात्र 13 वाला। ये जो व्यवस्था है इसे हमें सोचनी पड़ेगी। मेरा कहना यह है कि जो लोग चुनाव का बहिष्कार करते हैं उन्हें चुनाव का बहिष्कार नहीं करना चाहिए। नोटा पे वोट डाल रहे हैं, बहुत अच्छी बात है, लेकिन ये भी व्यवस्था करनी चाहिए कि किसी भी हालत में घटिया व्यक्ति, गंदा व्यक्ति, आपराधिक छवि का व्यक्ति, भ्रष्टाचारी व्यक्ति चुन के ना आए। और ये काम जनता को करना पड़ेगा। नेताओं की बात करोगे, नेता नहीं करेंगे।
क्या लगता है अगर परसेंटेज चुनाव इसकी नोटा की बढ़ती है तो चुनाव आयोग या सुप्रीम कोर्ट पे इस पे कोई एक्शन लेंगे कि जनता की भावनाओं का कद्र करते हुए या उनका ख्याल रखते हुए कुछ ऐसा करेंगे या नहीं करेंगे? क्या लगता है इसके बारे में?
देखिए, चुनाव आयोग को करना चाहिए, पर मैं गारंटी से नहीं कह सकता कि चुनाव आयोग करेगा या नहीं करेगा। लेकिन मुझे इतना आभास जरूर होता है कि कोई ना कोई जागरूक साथी पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन जरूर डालेगा माननीय सर्वोच्च न्यायालय में। अब माननीय सर्वोच्च न्यायालय का उस पर क्या होता है, क्या निर्णय आएगा, ये उस समय देखा जाएगा। और मैं समझता हूँ अगर ऐसा होगा तो कुछ ना कुछ तो अच्छा होगा ही होगा।
आप थे Advocate Bhanu Pratap ji, SM news से बात करने के लिए सर बहुत बहुत धन्यवाद आपका।
बहुत बहुत शुक्रिया आपका, सभी को जय भीम, नमो बुद्धाय।